नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर स्वागत है। जैसा कि आप लोग जान रहे होंगे दोस्तों, जो CCRAS का एग्ज़ाम हुआ था उसका जो है पूरा आज एग्ज़ाम एनालिसिस हम करने चल रहे हैं। तो चलिए देखते हैं आपका जो प्रश्न था वो क्या था दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे होंगे दोस्तों, पहला क्वेश्चन आप लोग मिला लीजिएगा, ये जो है सेट सी मैं लिया हूँ और आप लोगों का जो भी सेट रहा हो आप वहाँ से देखिएगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, लड़की, एक लड़की अपने बाएं हाथ की, एक लड़की अपने बाएं हाथ की उंगलियों पर निम्न तरीके से गिनती है। उसने अंगूठे को एक, तर्जनी को दो, मध्यम उंगली को तीन, अंगूठी उंगली को चार, छोटी उंगली को पाँच। यानी कि देखिए दोस्तों, अंगूठे को एक कह रही है, अंगूठे को एक कह रही है, और जो छोटी उंगली है दोस्तों, छोटी उंगली है उसको क्या कह रही है दोस्तों, पाँच कह रही है। अब उन्नीस सौ चौरानवे तक गिनना है दोस्तों, तो इसका मतलब कि उन्नीस सौ चौरानवे तक गिनना है, तो उन्नीस सौ चौरानवे को पहले दोस्तों कितने से भाग दे दो, पाँच से। तो पाँच से भाग दे देंगे तो पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस, पाँच नौ पैंतालीस, चार, चार हमारे पास शेष बचेगा। अब चार शेष बचेगा तो ये देखिए चौथी, जब चौथा चार शेष बचेगा तो यानी कि चार को वह क्या कहती है, तो देख रहे हैं दोस्तों अंगूठी उंगली को चार कहते हैं, तो इसलिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सबसे पहले दोस्तों देखिए मैं आपको, अ, इसका पूरा जैसा कि मैंने सॉल्व किया है तो इसको पहले आपको मैं आंसर बता देता हूँ, ताकि आपको जो है आप अगर करना चाहें तो डायरेक्ट कर सकते हैं। देखिए दूसरे का डी हो जाएगा, तीसरे का, तीसरे में दोस्तों बी हो जाएगा, चौथे में दोस्तों सी हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों पांचवें में, पांचवें में आपका दोस्तों, पांचवें में आपका डी हो जाएगा। अब डी कैसे होगा दोस्तों इसमें, ये देखिएगा, कह रहा है कि माइनस, देखिए माइनस को, माइनस का मतलब गुणा, यानी कि पंद्रह गुणे दो, फिर देखिए भागे नौ, नौ सौ, तो भाग का अर्थ प्लस है, यानी कि प्लस नौ सौ, फिर प्लस नब्बे, तो यहाँ पर देखिए प्लस का मतलब भाग है दोस्तों, सबसे पहले भाग दिया जाएगा, तो यहाँ पर नौ सौ बटे नब्बे किया जाएगा तो यहाँ पर दस हो जाएगा, तो पंद्रह दूनी तीस, दस चालीस, अर्थात इतने का मान दोस्तों चालीस आ जाएगा। और फिर गुणे को क्या कहते हैं दोस्तों, देखिए गुणे को माइनस कहा जाता है, तो चालीस यहाँ तक चालीस हो गया दोस्तों और माइनस सौ, तो चालीस में से दोस्तों जब सौ घटाएंगे, जब चालीस में से दोस्तों सौ घटाएंगे तो हमारा माइनस साठ आ जाएगा। और इसमें जो ऑप्शन दिए हैं दोस्तों इसमें कहीं भी माइनस नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा, नन ऑफ these. जी हाँ दोस्तों एकदम सही है, कहीं पर आपको कोई डाउट नहीं मिलेगा दोस्तों। अगला देखिए छठे नंबर में दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर आगे अगर हम चलें दोस्तों, आगे चलें तो देखिएगा दोस्तों अगले में क्या कह रहा है, सातवें नंबर में, सातवें में जो आपका सही होगा दोस्तों, सातवें में आपका जो है सी सही हो जाएगा, आठवें में आपका सी सही हो जाएगा, नौवें में आपका दोस्तों, नौवां आपका बहुत आसान है दोस्तों, नौवें में कुछ था ही नहीं, जैसा कि आप देखिए कह रहा है कि जी ई के सामने है और नीचे लिखा है जी के ठीक सामने कौन बैठा है दोस्तों, तो जब जी ई के ठीक सामने है तो जी के सामने ई ही बैठेगा, यानी कि नौ में सी हो जाएगा। फिर आगे चलते हैं दोस्तों, वहीं आगे जब चलेंगे क्वेश्चन नंबर दस पर, तो क्वेश्चन नंबर दस पर देखिए क्या कह रहा है। यहाँ पर देखिए वाई जेड है, डी ई है, जे के है, तो देखिए यहाँ पर जब हम इस क्रम को चेक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, जब इसकी मैं एनालिसिस अभी करवाऊंगा तो आपको बताऊंगा। उसी तरह ग्यारह नंबर में देखिए दोस्तों, ग्यारह नंबर में A B C P Q R, A B C P Q R का क्रम बन रहा है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। बारह नंबर में दोस्तों क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन ईमानदार नहीं है। दोस्तों ईमानदार सिर्फ तीन ही लोग हैं, डी सी ई, तो सी चूंकि ईमानदार है नहीं होगा, डी ईमानदार है नहीं होगा, ये इसमें सी ईमानदार है नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो बारह नंबर में हो जाएगा हमारा ए। फिर आगे देखिए दोस्तों तेरह नंबर में क्या कह रहा है, तेरह नंबर में दोस्तों हमारा हो जाएगा निम्नलिखित शब्दकोश के अनुसार लिखिए। शब्दकोश के अनुसार लिखना है दोस्तों, तो चार दो एक पाँच तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। चौदह नंबर में देखेंगे दोस्तों तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। किसी भी प्रश्न में डाउट हो दोस्तों तो आप कमेंट करिएगा, वो क्वेश्चन आपका सॉल्व करवा दिया जाएगा दोस्तों। ठीक, आगे चलिए दोस्तों पंद्रह नंबर में आपका ए हो जाएगा। कैसे होगा अगर आपको दिक्कत हो, कौन सा व्यक्ति ना तो बहादुर है ना ही विनम्र है। तो अब देखिए बहादुर कहाँ है ये देखिए पहले, तो बहादुर में हम देख रहे हैं तीन लोग हैं, किरण, रमेश, जगन, और दूसरा ना ही बहादुर है और ना विनम्र। विनम्र में कौन है, किरण, गीता, जगन। तो देख रहे हैं दोस्तों किरण, जगन, रमेश और गीता। तो किरण, जगन, रमेश और गीता ये सब दोस्तों बहादुर और विनम्र में है, लेकिन हनी दोस्तों नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी पंद्रह में हमारा ए नंबर हो जाएगा। फिर वहीं दोस्तों सोलह की अगर हम बात करें, अगर हम सोलह की बात करें दोस्तों तो सोलह में हमारा डी हो जाएगा, सोलह में हमारा डी हो जाएगा, सत्रह में दोस्तों बी हो जाएगा, अट्ठारह में दोस्तों बी हो जाएगा। अगर इसको देखना हो दोस्तों देखिए A B C D E F G H I, फिर देखिए दोस्तों इसके बाद क्या हुआ, जेड एक कम वाई, एक कम यक्स, एक कम डब्लू, एक कम वी, एक कम यू, एक कम टी, टी से एक कम करेंगे यस, उसके बाद एक कम करेंगे आर, अर्थात ये हो जाएगा हमारा सही। उसी तरह इसमें दोस्तों यस का जो नंबर होता है उन्नीस, यक्स का चौबीस, क्यू का सत्रह होगा दोस्तों, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों।
आगे चलते हैं दोस्तों, कह रहा है, क्या कह रहा है, 19 नंबर में देखिएगा, 19 नंबर में दोस्तों इसमें दोनों को जोड़ दिया गया है, जैसे बी का 2 होता है, सी का 3, 3 2 5, टी का दोस्तों 20, आर का 18, 20 10 30 60 38, उसी तरह दोस्तों यक्स का 24 और यन का 14, दोनों जोड़ दिया जाएगा, 38 आंसर आ जाएगा। फिर आगे देखिए दोस्तों, आगे जब चलेंगे तो कह रहा है कि इसमें आपको कंक्लूजन दिया गया है, तो 20 नंबर में ए हो जाएगा दोस्तों, 20 में ए हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों 21 में दोस्तों आपका, मिनट रुकिएगा, 21 नंबर में आपका दोस्तों ए हो जाएगा, 22 नंबर में आपका सी हो जाएगा, 22 के बाद 23 नंबर में दोस्तों आपका ए हो जाएगा। फिर अगर हम आगे चलें दोस्तों 24 नंबर में, तो 24 नंबर में आपका बी हो जाएगा। 25 नंबर की बात करें दोस्तों तो 25 नंबर में आपका डी हो जाएगा। 26 नंबर की बात करें दोस्तों तो देखिएगा एक मिनट, 26 नंबर की बात करें दोस्तों तो देखिए 26 में आपका काली हो जाएगा, 27 में आपका मिस झारखंड हो जाएगा, 28 में आपका एक हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों 29 की अगर बात करें तो 29 में ए हो जाएगा। 30 की बात करें दोस्तों 30 में दक्षिण उत्तर हो जाएगा। 30 के बाद अगर 31 की बात करें दोस्तों तो 31 में अजय और नितेश चचेरे भाई है हो जाएगा। फिर वहीं दोस्तों 31 के बाद अगर हम 32 की बात करें दोस्तों, देखिएगा अगर हम 32 की बात करें दोस्तों तो यल तथा यम हो जाएगा। 32 में कह रहा है यन, यल तथा यम हो जाएगा। इसका अगर विस्तृत देखना हो दोस्तों तो आपको इसका एनालिसिस करवाया जाएगा। जब आप एनालिसिस करेंगे तो इसमें पूरा सारा इसको एक एक सॉल्व करवाया जाएगा। 33 का आपका सी हो जाएगा। अगर रीजनिंग में आपको प्रॉब्लम हो तो पूरा आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, वह रीजनिंग आपकी स्टार्टिंग से चैप्टर नंबर 1 से आपकी पूरी बताई गई है। 34 में आपका ए हो जाएगा, 35 में आपका सी हो जाएगा, 36 में आपका डी हो जाएगा दोस्तों। फिर देखिए 37 की बात की जाएगी दोस्तों तो 37 में हो जाएगा यम बी का पिता है। 38 में दोस्तों, 38 में हमारा हो जाएगा सी एफ का भतीजा है। 39 में हमारा हो जाएगा ए, ठीक, ये देख लीजिएगा दोस्तों, यही हो जाएगा 39 में। फिर 40 की अगर बात करें दोस्तों, 40 की अगर बात करें तो 40 में आपका ए हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों 41 की अगर हम बात करें तो 41 में आपका दोस्तों सी हो जाएगा। 42 का आपका या तो ऑफ या निपटान होगा। 43 में आपका 11 हो जाएगा यानी कि बी ऑप्शन। 44 में आपका बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों। वहीं अगर हम 45 की बात करें दोस्तों तो 45 में आपका, 45 में आपका सी हो जाएगा। 46 में आपका डी हो जाएगा। 47 में आपका ए हो जाएगा। वहीं दोस्तों अड़तालीस की अगर बात की जाए तो अड़तालीस में इसको ये डाउट में था दोस्तों, इसलिए मैंने इसको नहीं किया, इसको आप देख लीजिएगा। उनचास में आपका बी हो जाएगा और पचास में आपका क्या हो जाएगा, हिप्पोटेमियस। ठीक, तो ये दोस्तों हमने पचास क्वेश्चन पूरा देखा। फिर इसके बाद आपका इंग्लिश शुरू हो जाता है दोस्तों इक्यावन से, इक्यावन से आपका इंग्लिश शुरू हो जाता है। ठीक, तो इसको जो है दोस्तों हम अगले वीडियो में चक, चक, चर्चा करेंगे इंग्लिश वाले में। ये अभी हमने रीजनिंग पर देखा। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पर। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।